radhe krishna friends, welcome करती हूँ अपने यूट्यूब चैनल cute kanha ji पे में। तो आज मैं अपने गोपाल जी के लिए sleeping bag बनाने जा रही हूँ। तो जैसे कि हम अपने kanha ji के लिए डिफरेंट टाइप्स के चद्दर, बिस्तर बनाते हैं, पिल्लोज़ बनाते हैं, तो जो ये sleeping bag है तो उसके बाद आपको अलग से कोई भी पिल्लोज़, कुशन कुछ भी बनाने की ज़रूरत नहीं है। तो आइए इसको बनाना देखते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैंने इस टाइप का कुछ फैब्रिक लिया है। ये कॉटन में ही है क्योंकि समर के लिए बना रहे हैं तो हम कॉटन यूज़ कर रहे हैं। तो ये मैंने लिया है टेन बाई सिक्स इंचज़ का पीस लिया है एक। तो इसको मैंने डबल करना है। तो इसको मैंने बैक साइड से मैंने फोल्ड इस तरह से किया। Then हमने थ्री साइड, टू साइड से स्टिच लगा लेना है क्योंकि वन साइड में ऑटोमेटिकली स्टिच लगा हुआ है, तो आप टू साइड में स्टिच लगा लें और then ये वाला साइड हमने ओपन ही रखनी है। तो आइए स्टिच लगाते हैं। तो ये मैं कुछ इस तरह से टू साइड्स पे स्टिच लगा लूँगी। थर्ड साइड एक बार के लिए मैंने ओपन ही छोड़नी है क्योंकि उसमें हम जो है फाइबर की रुई ऐड करेंगे। नाउ ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने जो है टू साइड्स में स्टिच लगा लिया है। Then हमारी ये कुछ इस तरह से बैक टाइप में बनकर रेडी हो गया है। अब मैंने इसमें डालने के लिए ली है, ली है फाइबर की रुई, तो ये मैं इसमें डाल रही हूँ। आप चाहें तो कॉटन की भी डाल सकते हैं, लेकिन वो वॉश करते टाइम ख़राब हो जाती है, इकट्ठी हो जाती है, तो उसके कारण जो sleeping bag है वो काम का नहीं रहेगा। तो इसलिए मैं फाइबर की रुई ऐड कर रही हूँ इस तरह से। Then ये देखिए मैंने रुई को ऐड कर दिया है। अब मैंने ऊपर से कुछ इस तरह से करके और यहाँ पे भी एक स्टिच लगा देना है। थोड़ा थोड़ा मैंने पहले यहाँ पे फोल्ड करना है इस तरह से। Then हम यहाँ पे एक स्टिच लगा देंगे। नाउ ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने स्टिच लगा लिया है। अब हमने यहाँ पे पिल्लो बनाने हैं। पिल्लो भी हम साथ में बना रहे हैं। तो ये मैं, ये मैं 1.5 इंच मतलब 1.5 इंच का ले रही हूँ गैप। तो यहाँ पे एक स्टिच लगा रही हूँ। तो ये मैं स्टिच लगा के आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे जो फाइबर की रुई फिल करके यहाँ पे स्टिच लगा दिया है। अगर आप चाहें तो दो पिल्लो भी बना सकते हैं। तो यहाँ पे एक मिडल में स्टिच लगा लें। Then मैंने एक और क्लॉथ लेना है सेम कलर का, तो उसको कुछ मैंने इस तरह से लगाना है। ये मैंने स्मॉल साइज़ का लेना है। जैसे कि ये मैंने फाइव बाई सिक्स इंचज़ का लिया था, तो ये मैं three point five by six inch, five inches का ले रही हूँ। तो इस तरह से मैंने लगाना है। सबसे पहले मैंने इस पर कोई भी कलर की बाउंड्री लगा देनी है। तो मैं यहाँ पे पिंक कलर की बाउंड्री का यूज़ कर रही हूँ। तो पिंक कलर की मैं बाउंड्री लगा रही हूँ। तो फ्रेंड ये मैंने पिंक कलर की एक बाउंड्री अटैच कर ली है। इसको मैंने किस तरह से अटैच किया, ये मैंने टू इंचज़ की एक स्ट्रिप ली है, कोई भी आप फैब्रिक ले सकते हैं। उसको then कुछ इस तरह से फोल्ड किया और इधर से भी कुछ इस तरह से फोल्ड किया ताकि कोई भी थ्रेड बाद में भी हमारा निकले ना और ये जो है हमारा फैब sleeping bag वो ख़राब ना हो। तो then हमने इसको इस फैब्रिक के अंदर इस तरह से देकर स्टिच लगा दिया। तो इस तरह से ये मैंने अटैच कर ली है। Then मैंने ये वाला इस तरह से अटैच करना है, ये वाला कॉर्नर, ये वाला और ये वाला, मैंने तीनों कॉर्नर सेम जो है अटैच कर देने हैं। और साथ में ही मैंने सेम बाउंड्री इसी तरह से ही सभी चारों दिशाओं में मैंने ऐड कर देनी है। और then इनको साथ में ही हमने ज्वाइंट करना है और then जो हम बाउंड्री लगाएंगे वो भी साथ में ही इसके ऊपर ही लगाएंगे। तो ये देखिए, सबसे पहले मैंने इसको इसके साथ अटैच कर लिया है। Then अब मैं लगाऊंगी ये बाउंड्री, क्योंकि एक साथ तीनों चीज़ों को अटैच करना मुश्किल हो जाता, तो इसके लिए मैंने फर्स्ट ऑफ ऑल इसको ही अटैच किया है। इस चादर को इस जो है रजाई के साथ, नीचे वाली चादर के साथ अटैच कर दिया है। तो ये देखिए, ये मैंने बाउंड्री को पॉकेट पे अटैच कर लिया है। Then मैं इसके जो पिल्लोज मैंने बनाए हैं उन वाले पे भी मैं सेम जो है बाउंड्री अटैच कर रही हूँ। Then हमारा ये वाला पॉकेट बैग बनकर रेडी हो जाएगा। नाउ ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसको जो है कंप्लीट कर लिया है। मैंने पिल्लोज के ऊपर भी जो है बाउंड्री है वो लगा दी है और इस पॉकेट पे भी लगा दी है। तो आइए अब अपने kanha ji को इसमें सुला के दिखाती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये बहुत ही कंफर्टेबल रहता है और कहीं भी आप आते जाते हैं, कोई भी कहीं पे भी आते जाते हैं तो आप इनको जो है इस तरह का ट्रैवलिंग बैग लेके जा सकते हैं साथ में। इसके लिए कोई एक्स्ट्रा पिल्लो, चादर या bichona की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो ये जो मैंने बनाया sleeping bag, ये था जीरो से लेकर टू नंबर के kanha ji के लिए। अगर आप थ्री फोर फाइव के लिए बनाना चाहते हैं तो उसके लिए जो क्लॉथ का मेजरमेंट है वो ले लें आप एट बाई टेन इंचज़ का। अगर आप उससे बड़ा बनाना चाहते हैं तो नाइन बाई ट्वेल्व इंचज़ का ले लें। तो कैसा लगा आप, आपको ये sleeping bag, आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपने मेरी वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरे kanha ji की न्यू न्यू ड्रेसेस आप अपने kanha ji के लिए ट्राई कर सको। राधे राधे फ्रेंड्स।